प्रस्तूत याज की मुख्य समाचार रैपीड हीट लाइन सिलिगुडी में लावारिस हालत में पड़ी मिली नवजाद बच्ची सिलिगुडी माकुमा परिशत के गोश्पुगुड छेतर के फौजी जोद गाव में दो दिन की नवजाद कन्या के बरामदगी को लेकर संसनी फैल गई है माता पिता तीन से चार दिन की नवजाद बेटी को स्थाने निवासी के घर की बालकनी में छोड़ कर भाग गए इसके बाद स्थाने लोगों ने तुरंत इसकी सुचना गोश्पुगुड चौकी की पुलीस को दी खबर पाकर पुलीस मौके पर पहुची और लड़की को बचा कर अस्पताल पहुचाया उसे किसी तरह वहाँ से निकाल कर फासी देवा ग्रामिन अस्पताल आया गया उलेखनिया है कि कुछ दिन पहले सिलिगडी महकुमा की विधानगर के जंगल से एक बच्ची को बचाया गया था बार बार घोश्पुकुर इलाके के फौजी जोद गाउ में इसी तरह की घटनाओं से काफी संसनी पहल गई है फासी देवा ग्रामिन अस्पताल चिकित्सा सुत्रों के अनुसर बच्ची फिलाल स्वस्त है घटना की सुचना पाकर फासी देवा थाना और घोश्पुकुर थानी की पुलिस मौके पर पहुची लेकिन इस बच्ची को रात के अंधेरे में कौन छोड़ गया इस सम्मंद में कोई जानकारी नहीं मिली है इस्थाने निवासी ने बताए कि इस बच्ची की चीक सुनकर इस्थाने लोग उसे बचाने के लिए पहुचे थे बहरहाल इस घटना के पीछे कौन-कौन शामिल है और इस बच्ची को किसने छोड़ा गोश्पुकुर थाने की पुलिस पुरे घटना की जांच में जुट गई है पुलिस सुत्रों के मताबिक जगा जगा सीसी टीवी कैमरे लगाए गए हैं और सीसी टीवी फुटेज देखने के बाद घटने की पुलिस पुरे घटना की जांच में जुट गई है मालदा में आम के बगीचे से 28 बम बरामत कालियाचक थाना च्यतर के बीबी घ्रम इलाके से पुलिस ने 28 बम बरामत किये चलुआ बादर ग्रम पंचायत के बीबी घ्रम में बुधवार की सुबा अचानक बम मिलने से पुरे इलाके में दशत फैल गई है वहाँ इस थाने लोगों ने आंके बगीचे के पास एक डबा बम देखा तुरंत काली आचक थाने को सुचना दी गई खबर मिलते ही काली आचक थाने की विशाल पुलिस फोर्स पहुची बाद में बम स्कुएट CID टीम वो फायर ब्रिगेट को सुचना दी गई पुलिस और बम निरोदक दस्ते ने उस जार से 28 जिन्दा बम बरामत किये करी सुरक्षा के बीच फायर ब्रिगेट और काली आचक थाने की भारी पुलिस बल के साथ बम स्कुएट CID टीम ने बमों को निश्ट दिया कर दिया काली आचक थाना चेतर के बीबी ग्राम इलाके से पुलिस ने 28 बम बरामत किये काली आचक थाना चेतर के जलुआ बादर ग्राम पंचायत के बीबी ग्राम में बुधवार की सुबा अचानक बम मिलने से पुरे इलाके में दहशत फैल गई है अलिपुर्द्वार के ता सथी चायबगान में मनाया गया आदिवासी दिवस फालकटा ब्लोग के ता सथी चायबगान में बुद्वार को विश्वा आदिवासी दिवस मनाया गया तासर्टी आदिवासी विकास समीती की पहल पर बुद्वार को विश्वा आदिवासी दिवस मनाया गया। इस दिन तासर्टी चाइबगान के फुटबॉल मैदान छेतर में आदिवासी शहीद बीर बिर्सम मुंडा, सिद्धू कानू, कार्ती कुराओं एवंग अन्य शहीदों की तस्वीर पर माले अरपन कर कारिक्रम की शुरुआत की गई। साथी विश्वा आदिवासी दिवस के अफसर परता सटी चाइबगानों के विविन छेतरों में पौधे लगाये गए। सिलिगुडी के तराय तारा पर आदर्स स्कूल में जाकर इस बात के जाच की कि स्कूल के सामने सरक दुरुगटना जैसे कोई खतरनाक इस्तित्य दो नहीं है। सिलिगुडी के तराय तारा पर आदर्स विद्यारे छेत्र का तौरा क्या उन्होंने そう निशित्या कि शत्रों की जान कोई खत्रा ना हो उन्होंने जवरत पढ़ने पैसहर किस सभी स्कूलों की शुरक्स शुनिशित करने के लिए पुलीश कमिस्नेट को हर समोर सहयता को ऊश्वा संद्या कि फोन इन लाइव कार इकरम से बातचीट शुरू करने जा रहे हैं संस्था की चेयरमेन सौरभ चक्रवर्ती ने मंगलवार को सलीगुडी में एक समवाददाता सम्मेलन में यह बात करें उन्होंने कहा कि पहले भी हमने वाटसेप के माध्यम से जनसंपर्ख की प्रायोगिक प्रक्रिया शुरू की थी। अब हम चेयर्मेन से फोन इन लाइफ कारेक्रम में बात शुरू करेंगे। जो प्रतेक मंगलवार को दुपहर धाई बजे से चार बजे तक चलेगा। प्रदर्शन में सामिर होकर आरूप लगाया ही कि राजे भर में महिलाओं पर एक्याचार हो रहा ही इस राजे में महिलाओं सुरक्षित नहीं है। सिलिगुडी के हास में चोट पर कारेक्रम मंगलवार को दूस्टा दिन था। महिला मोर्चा की नेताओं की सिकाय थे कि पूरे पश्रिम मंगार में महिलाओं के खिलाफ हंसा की एक के बाद एक घटनाए होती जा रही है। लेकिन राजे सरकार को एक कारवाई भी कर रही है। इस विरोध में आज ये कारेक्रम सिलिगडी विधायक संकर खोज में मौसूद थी इस कारेक्रम के दौराथ। फूल बाडी दो ग्राम पंचायक के प्रधान और उप्रधान के नाम गोशित। फूल बाडी दो ग्राम पंचायक के मुखिया और उप्रमुखिया के नाम की भूशना कर दी गई। दाप ग्राम फूल बाडी विधान सभाक्षेत्र से संबंदित इस ग्राम पंचायक पर त्रिनमूल कॉंग्रेस ने कबजा कर लिया है। चल्पाइगुणी जिला परिशत के पूर्वाध्यक्ष देबाशीष प्रमानिक ने बुद्धवार को त्रिनमूल की शीर्ष नेताउद्वारा दी गई सूची के अनुसार प्रधान और उप्रधान के नामों की भूशना के। रफीकुल इसलाम को प्रधान और किशोर चंडलरोय को उप्रधान के रूप में चुना गया है।